आज हम अपनी Knitting का जो है सेकंड tutorial स्टार्ट करते हैं। इस tutorial में आज मैं आपको सिखाऊंगी कि आप कैसे अपने जो फंदे आपने डाले हुए हैं उन्हें कैसे सीधा सीधा बुनेंगे, यानी कि जो आपने स्टिचेस आपने कास्ट ऑन किए हैं नीडल पे उन्हें आप कैसे निट करेंगे। निट का मतलब होता है सीधा सीधा बुनना। तो जो मैंने यहाँ पे फंदे डाले हुए हैं ये कैसे डालने हैं, ये हमारा लेसन फर्स्ट था जो ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियो पड़ा हुआ है। आई बटन में उसका लिंक है, मैं आपको दे दूँगी, आप वहाँ से ऊपर से देख लीजिए जिसे ये फंदे डालना नहीं आता है। बिल्कुल इजी है, Begginers के लिए मैंने ये जो है लेसन प्रिपेयर किए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है यहाँ पे निट करना स्टिचेस को, यानी कि अपने फंदों को सीधा सीधा बनाना। देखिएगा आप यहाँ पे आपने अपने फंदे तो डाल दिए, जितने भी आपने फंदे डालने हैं। मैंने यहाँ पे टोटल टेन स्टिचेस डाले हैं, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है। आपने अपनी नीडल में जो है टोटल टेन स्टिचेस डालने हैं और आज ये प्रैक्टिस करनी है कि आप अपने स्टिचेस को सीधा सीधा कैसे बनाएंगे। देखिएगा यहाँ पे जो आपने स्टिच डाला है, ध्यान से देखिएगा, यहाँ से आप अपनी नीडल जो है इंसर्ट करेंगे, यानी कि यहाँ से अपनी नीडल को डालेंगे। देखिएगा ये जो है आपका स्टिच कुछ इस तरीके का होता है। इसके सेंटर से आप इस तरीके से जो है फ्रंट से अपनी सिलाई को डालेंगे और जो आपका लंबा धागा है जो आपके बॉल के साथ लगा हुआ है उसे लेंगे, ना कि जो आपने शॉर्ट पे धागा लिया है उसे लेंगे। देखिएगा यहाँ पे इस तरीके से जो है अपनी सिलाई पे डालेंगे। एक और बार दिखाती हूँ, इस तरीके से सिलाई पे डालेंगे। आपने धागा अपना सिलाई पे डाल दिया, सिलाई आपकी कुछ इस तरीके से है। फिर आप अपनी सिलाई को जो है इस फंदे में से इस तरीके से देखिएगा, इस तरीके से बैक लाएंगे, इस तरीके से निकालेंगे और जो सिलाई पे आपने अपना फंदा डाला हुआ है उसे ऐसे गिरा देंगे। ये आपने अपना फंदा सीधा बुन लिया, यानी कि आपने अपना स्टिच निट कर लिया। नेक्स्ट मैं आपको दिखाती हूँ, देखिएगा यहाँ पे आप अपनी सिलाई जो है इस तरीके से डालेंगे। देखिएगा यहाँ पे इस तरीके से, फिर धागा आप ऐसे देखिए अपना इसे इस तरीके से सिलाई पे लपेटेंगे। जो आपने सिलाई अंदर की तरफ डाली है उस पे लपेटना है। फिर यहाँ पे देखिएगा इस तरीके से जो है आप इसे बैकवर्ड लाएंगे, यानी कि पीछे की तरफ इस तरीके से जो है फंदे में से इसे निकालेंगे और ये धागा ऐसे गिरा देंगे। ये देखिए इस तरीके से आपने जो है अपनी Knitting करनी है सीधे सीधे, जो कि आप अपना स्टिच निट कर रहे हैं। दोबारा से देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से जो है आपने इसके सेंटर में से ऐसे अपनी सिलाई डाली, धागे को ऐसे नीडल के ऊपर से लाया और इसे दोबारा से इस तरीके से जो है निकाल दिया।
देखिएगा, ध्यान से एक और बार देखिएगा। इस तरीके से जो है सेंटर में से अपने स्टिच के सिलाई डाली, धागे को ऐसे लपेटा इसके ऊपर से और इस तरीके से निकाल दिया। इस तरीके से आपने अपने फंदे में डाली अपनी सिलाई, धागे को ऐसे लपेटा और ऐसे निकाल दिया। ये देखिए जो आपके जो है स्टिचेस कुछ इस तरीके के दिखाई देंगे, जिन्हें हम निट बोलते हैं, यानी कि सीधे बुनना बोलते हैं। इसी तरीके से आप अपनी सारी सिलाई जो है पूरी करेंगे। आज के इस ट्यूटोरियल में आपने सीखा कि आप कैसे निट करेंगे स्टिच को, यानी कि फंदों को कैसे आप सीधा बुनेंगे। तो होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको थोड़ी बहुत नॉलेज मिली हो कि आप फंदों को कैसे बुनेंगे। ये हमारा Knitting का लेसन नंबर 2 था, जिसमें आपने सीखा कि आप फंदों को कैसे सीधा सीधा बनाएंगे। तो आप इसे ट्राई कीजिए, बार बार ऐसे ही ट्राई कीजिए सीधा बुनना। ये देखिए 10 फंदे अपनी सिलाई पे डालिए, उसके बाद उन्हें सीधा सीधा बुनते जाइए जब तक आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगले वीडियो में आपके लिए लेके आऊँगी कि आप स्टिचेस को पर्ल कैसे करेंगे, यानी कि आप फंदों को कैसे उल्टा उल्टा बनाएंगे। तब तक आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए। देखिए जो हमारे निट स्टिच होते हैं वो कुछ इस तरीके के होते हैं। तो आप जो मैंने आज आपको सिखाया सीधे सीधे फंदे बनाना, उसे प्रैक्टिस कीजिए। अगर ये बेसिक वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जिन्हें Knitting नहीं आती है, और इसे लाइक कीजिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.